नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शकला और आप देख रही हैं बोल स्काय कल क्या होने वाला है ये तो किसी को पता नहीं होता लेकिन कई बार जन्दिगी में हमें कुछ ऐसे संकेत जरूर मिलते हैं जिससे भवश्य के बारे में थोड़ा बहुत अनुमान लगाया जा सकता है कई बार इश्वर की ओर से हमें ऐसे कुछ संकेत मिलते हैं जिससे पता चलता है कि हमें धन की प्राप्ती होने बाली है तो चलिए आपको बताते हैं उन संकेतों के बारे में पुराणों में कहा गया है कि यदि किसी पर धन की देवी माता लक्षमी की कृपा हो जाए तो उसके घर कभी धन वैभव की कमी नहीं होती लेकिन ये भी कहा जाता है कि लक्षमी देवी एक जगह पर ज्यादा टिक कर नहीं रहती देवी लक्षमी चंचल होती है माता लक्ष्मी की आपके उपर कृपा होनी का पहला संकेत ये है कि जब आपके आसपास अचानक से हरी भरी चीजें दिखाई देने लगें तो समझे आपको माता लक्ष्मी का आशिरवात मिलने वाला है ज़ाडू और लक्ष्मी माता का गहरा संबंद होता है ऐसे में अगर आपको सुभा सुभा कोई ज़ाडू लगाते दिख जाए तो समझे आप जल्द अमीर बनने वाले हैं शंग की आवाज सुनाई देना भी आपके घर पर लक्ष्मी के आगमन का संकेथ है यदि आपके साथ ऐसा होता है तो समझे जल्द ही आपके भागे खुलने वाले हैं सुभा सुभा गन्ना दिखना बहुत शुब माना जाता है यदि आपको अचानक सुभा अपने आसपास गन्ना दिखाई दे रहा है तो ये साव संगेथ है कि आपके दिन पलटने वाले हैं मालक्षमी का वाहन उलू है ऐसे में अगर आपको अक्सर अपने आसपास उलू दिखे तो समझ ये मालक्षमी आप से प्रभावित है और जल्द ही आप पर कृपा करने वाली है जहां जहां उलू होता है वहां मालक्षमी ज़रूर जाती है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हम उमीद करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी ऐसी ही जानकारीों के लिए जुड़े रहे बोल्ड स्काय से